Hello everyone, welcome to my YouTube channel NK maths. इस पार्टिकुलर वीडियो में हम लोग bihareconomy से Top current affairs देखने वाले हैं, जैसे बिहार में किसी चीज़ के उत्पादन में क्या स्थान है बिहार का भारत में, या किसी चीज़ के पार्टिकुलर उत्पादन में आ, बिहार कितना उत्पादन किया है, जो डाटा से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, या बीपीएससी प्री में पूछा गया था चौंसठवीं बीपीएससी में जो 16 दिसंबर को हुआ था, इस तरह के क्वेश्चन देखने को मिले थे। साथ में बिहार का जो इंटर स्तरीय परीक्षा हुआ था उसमें भी इस तरह के क्वेश्चन काफ़ी देखने को मिले थे। तो आगे जो बिहार विधानसभा का परीक्षा है अभी आगे होने वाला है, एक दो दिनों में, कल से ही शायद स्टार्ट है, या फिर बिहार कोऑपरेटिव बैंक का है, या किसी और अगर आप बिहार की प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए ये वीडियो काफ़ी helphul होने वाला है। अगर आप ऐसे कोई एस्पिरेंट हैं जो बिहार के लिए स्पेशली तैयारी कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और केवल ये वीडियो देखने से काम नहीं चलने वाला है, इसके साथ मैंने जितनी भी बिहार के ऊपर वीडियो बना रखी हैं ऑलरेडी, उन्हें भी आपको देखना पड़ेगा, तभी जा कर के आपको ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। और उन सभी वीडियो का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या ऊपर जो कॉर्नर पे आई बटन होता है वहाँ से भी आप जा करके उन्हें चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं, या फिर चैनल के प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगर आप नए हैं, और अगर आप पुराने हैं तो चैनल को लाइक, सॉरी चैनल को नहीं, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। पहला प्रश्न है, नेशनल हाईवे टू के निर्माण में या उसके मरम्मत में बिहार सरकार ने कितने रुपए की लागत से एक प्रोजेक्ट को शुरू किया है? मैं आपको बता दूं, ये अप्रैल 2018 का बात है जब बिहार सरकार ने ये घोषणा किया था कि जो एन एच टू है उसकी मरम्मत करवाई जाएगी, या बिहार में जहाँ भी लाना है उसको लाया जाएगा या उसका निर्माण करवाया जाएगा। इससे रिलेटेड बिहार ने अनाउंसमेंट किया था, बिहार सरकार ने एक प्रोजेक्ट शुरू करने का। आपको बताना है कि उस प्रोजेक्ट की लागत कितनी है या बिहार उसमें कितने रुपए खर्च करने वाला है। तो इसका सही आंसर है आठ सौ बयासी करोड़, यानी कि eight hundred and eighty two crore रुपए। ठीक है, आपको ऑप्शन हो सकता है यूएस डॉलर में मिले, तो अगर आपको यूएस डॉलर में जानना है तो उसे भी मैं बता देता हूँ। ये डॉलर में इसका वैल्यू होगा one thirty six point eight five million US dollar. ठीक है, तो अगर डॉलर में ऑप्शन मिले तो आप ध्यान रखिएगा एक सौ छत्तीस दशमलव आठ पाँच मिलियन यूएस डॉलर इसका आंसर होगा। और अगर भारतीय रुपए में पूछा जाए तो आठ सौ बयासी करोड़ रुपए। दूसरा प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, दो हज़ार अठारह उन्नीस में पटना कितने एयरक्राफ्ट की शुरुआत करने का लक्ष्य रखा है? दो हज़ार अठारह उन्नीस में पटना जो है वो आ, कुछ एयरक्राफ्ट यानी कि विमान जिसको हम लोग बोलते हैं, वायुयान, हवाई जहाज़ आप समझ लीजिए, तो आ, इनको हैंडल करने वाला है। और आपको इनकी संख्या बताना है कि कितनी संख्या में ये, इसका लक्ष्य है कि वर्ष 2019 तक कितने एयरक्राफ्ट्स नए इसको लेने हैं और उसको शुरू करने हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है नाइन फाइव सेवन फाइव, यानी कि ऑप्शन बी।
ये जो नंबर आप देख रहे हैं पंचानवे सौ पिछहत्तर, ये नंबर है एयरक्राफ्ट्स का। और आपको ये बता दें कि इनके ज़रिए टोटल तेरह लाख सत्तर हज़ार नौ सौ अठारह यात्री होंगे, व्यक्ति होंगे, जिन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाया जा सकेगा कि इन इतने एयरक्राफ्ट्स के ज़रिए। और इसके साथ साथ पैंतीस सौ अड़सठ मीट्रिक टन यानी कि एम टी इतना सामान भी ढोया जा सकेगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है। ये डाटा ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, आपके लिए ज़रूरी है कि कितने विमान को वो शुरू करने वाला है 2019 तक, उसका लक्ष्य कितना है पटना का। तो इसका आंसर होगा पंचानवे सौ पिछहत्तर। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, अमृत योजना के तहत बिहार को कितने रुपए एलोकेट किए गए हैं? सेंट्रल गवर्नमेंट ने अमृत योजना की शुरुआत की है, आपको बताना है कि इस योजना में बिहार को कितने रुपए एलोकेट किए गए हैं। तो इसमें बिहार को एलोकेट किए गए हैं, देखिए अब इसमें भी भारतीय रुपए में भी आपको ऑप्शन मिल सकता है, मैं भारतीय रुपए वाला ही लिया हूँ ऑप्शन, और हो सकता है कि यूएस डॉलर में भी आ जाए ऑप्शन, तो मैं दोनों बताते चलूँगा, आपको दोनों याद रखना है। अगर भारतीय रुपए में अगर आपसे पूछा जाए कि कितने रुपए एलोकेट हुए हैं तो सही उत्तर होगा चौबीस सौ उनहत्तर दशमलव सात सात करोड़ रुपए। और अगर इसको यूएस डॉलर में आप कन्वर्ट कीजिएगा तो ये हो जाएगा तीन सौ तिरासी दशमलव दो एक million US dollar, million US dollar कितना है? तीन सौ तिरासी, three eight three point two one million US dollar अगर डॉलर में पूछा जाए तो। अब आपको मैं बता देता हूँ कुछ अमृत योजना के बारे में। आ, ये योजना जो है इसकी शुरुआत कब हुई थी ये आपसे पूछा जा सकता है, तो इसकी शुरुआत हुई थी 25 जून 2015 को। कब शुरुआत हुई थी? 25 जून 2015। दूसरा आपसे अमृत योजना का उद्देश्य पूछा जा सकता है कि क्यों इसकी शुरुआत की गई, तो इसकी शुरुआत की गई थी शहरों में डेवलपमेंट के लिए, ठीक है, या संरचना जो है आधारित संरचना उसको बढ़ावा देने के लिए और नए नए तरीके का विकास करने के लिए। लेकिन किस तरह के शहरों में? जहाँ की आबादी 500 से अधिक है, ऐसे शहर जहाँ की आबादी 500 से अधिक है वैसे शहरों में डेवलपमेंट का काम करेगा ये अमृत योजना, ठीक है। तो इसके तहत बिहार को कितने रुपए एलोकेट किए गए हैं? चौबीस सौ उनहत्तर दशमलव सात सात करोड़ रुपए, ठीक है। अब एक चीज़ और, अमृत योजना का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है आपसे, तो अगर फुल फॉर्म पूछे तो इसका फुल फॉर्म होगा Atal mission and urban transformation, Atal mission and urban U R B A N transformation, तो ये है इसका फुल फॉर्म। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। टोटल दस क्वेश्चन मैंने इसमें कवर किए हैं, फिर पार्ट टू जो आएगा अभी कुछ समय बाद आ जाएगा, आधे या एक घंटे बाद आएगा, तो उसके लिए भी आप ज़रूर वेट कीजिएगा अगर आपका एग्जाम कल ही है तो, क्योंकि कल से शुरू हो रहा है बिहार विधानसभा का एग्जाम।
क्वेश्चन नंबर फोर है कि 2018 से 19 बजट, जो बिहार बजट की बात की गई है, यहाँ पर ब्रैकेट में बिहार लिखा हुआ है, तो बिहार का जो बजट है 2018-19, इसके अनुसार कितने स्कूलों में मिड डे मील योजना चलाई जा रही है। मिड डे मील योजना क्या है? नीतीश कुमार की अध्यक्षता में बिहार सरकार ने ये एक नियम निकाला था, स्पेशली नीतीश कुमार जी द्वारा ही निकाला गया था, जो बिहार के मुख्यमंत्री हैं, कि स्कूलों में जो बच्चे पढ़ने जाएंगे दसवीं कक्षा तक या प्राइमरी स्कूलों में दसवीं कक्षा तक तो नहीं है शायद, एट्थ कक्षा तक जो मिडिल स्कूल होते हैं आठवीं कक्षा तक, दसवीं में नहीं है ये सुविधा, तो उसमें आपको जो दोपहर के टाइम में उनको भोजन दिया जाएगा, यही है मिड डे मील योजना। तो ये कितने स्कूलों में चलाई जा रही है, ये क्वेश्चन है। दो, और वो भी नए बजट के अनुसार जो दो हज़ार अठारह उन्नीस वाला बजट है, तो इसमें ये टोटल सत्तर हज़ार तीन सौ इकहत्तर, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। सत्तर हज़ार तीन सौ इकहत्तर स्कूलों में ये योजना चलाई जा रही है और इस योजना के तहत लगभग वन पॉइंट टू फाइव करोड़ इतने बच्चों को फ़ायदा हो रहा है इससे, यानी कि इतने बच्चों को ये सुविधा प्राप्त हो पा रही है मिड डे मील योजना से। कितने स्कूलों में ये योजना चल रही है फ़िलहाल, ये नए डाटा के अनुसार बिल्कुल अपडेटेड है यह सत्तर हज़ार तीन सौ इकहत्तर स्कूलों में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये है क्वेश्चन नंबर फाइव आपका। इसमें पूछा गया है कि 2017-18 में बिहार में चावल का कुल उत्पादन कितना रहा। तो इसमें चावल का अगर उत्पादन आपसे पूछा गया है तो चावल का टोटल उत्पादन रहा आपका बहत्तर सौ छियानवे दशमलव चार हज़ार मीट्रिक टन। मीट्रिक टन एक हज़ार किलो को हम लोग बोलते हैं, या इसको केवल टन आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये एक हज़ार टन के बराबर हो, सॉरी एक हज़ार किलो को हम लोग एक मीट्रिक टन बोलते हैं, ये आप ध्यान रखिएगा। तो वो आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, वो मैथ का बात है। आपको बस ये डाटा याद रखना है कि बिहार में 2017 से 18 तक लेकर के जो चावल का उत्पादन रहा, राइस प्रोडक्शन, वो कितना रहा, तो ये है बहत्तर सौ छियानवे दशमलव चार हज़ार मीट्रिक टन। बाकी दूसरा ऑप्शन जो आप देख रहे हैं तीन सौ चालीस दशमलव नौ हज़ार मीट्रिक टन, ये है दाल का उत्पादन, पल्सेस का। इतना दाल का उत्पादन हुआ है वर्ष 2017-18 में बिहार में। और तीसरा जो आप चौथा देख रहे हैं सोलह दशमलव पाँच एक मिलियन टन, ये है शुगर केन का, यानी कि गन्ना का उत्पादन बिहार में इतना। तो तीन चीज़ें मैंने एक ही क्वेश्चन में कवर कर दी हैं, अलग-अलग बनाने से अच्छा है कि एक ही में कवर हो जाए। आपको याद रखना है बहत्तर सौ छियानवे दशमलव चार हज़ार मीट्रिक टन है, ये है चावल के लिए। दाल का कम है तीन सौ चालीस दशमलव नौ हज़ार मीट्रिक टन, और जो गन्ना है सबसे कम है ये है, सॉरी कम नहीं है, ये तो मिलियन में है, सोलह दशमलव पाँच एक मिलियन टन। जो भी हो, कम या अधिक हो, आपको बस याद कर लेना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि 2017 में बिहार में कितने विदेशी पर्यटक आए थे? 2017 में बिहार में टोटल विदेशी पर्यटकों की जो संख्या है वो है 1.08 मिलियन, एक दशमलव जीरो आठ मिलियन इतने विदेशी फॉरेनर टूरिस्ट आए थे बिहार घूमने के लिए। और जो इसके ऊपर वाला आप देख रहे हैं बत्तीस दशमलव चार एक मिलियन, ये है डोमेस्टिक टूरिस्ट। डोमेस्टिक टूरिस्ट का मतलब हुआ भारत के केवल पर्यटक जो भारत के एक स्थान से चल करके बिहार में आए थे घूमने के उद्देश्य से, उनकी संख्या है डोमेस्टिक यानी कि घरेलू पर्यटक का जो संख्या है वो है बत्तीस दशमलव चार एक मिलियन, और जो विदेशी पर्यटकों का संख्या है वो है वन पॉइंट जीरो एट मिलियन। तो ये था प्रश्न नंबर छः। अगला प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसमें मैं ढेर सारी जानकारियाँ देने वाला हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, और अगर आप पुराने व्यूअर ही हैं तो लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, इतना काफ़ी है। देखिए, बिहार के स्टेट हाईवेज जो हैं उसके इम्प्रूवमेंट के लिए भारत सरकार और एडीबी ने कितने रुपए के लोन पर हस्ताक्षर किया है? तो इसके लिए मैं आपको बता दूं कि जो बिहार का स्टेट हाईवे है उसके इम्प्रूवमेंट्स के लिए भारत सरकार और एडीबी, एडीबी हम लोग किसको बोलते हैं? एडीबी बोलते हैं एशियन डेवलपमेंट बैंक, ठीक है, यानी कि एशियाई विकास बैंक हिंदी में बोले तो। इन दोनों के बीच जो हस्ताक्षर हुआ है वो 200 मिलियन डॉलर के लिए, 200 मिलियन डॉलर लोन पर हस्ताक्षर हुआ है भारत सरकार और एडीबी के बीच बिहार के स्टेट हाईवेज को सुधार करने के लिए। अब मैं आपको कुछ एडीबी के बारे में बताता हूँ। पहले तो एडीबी का मतलब एशियन डेवलपमेंट बैंक, एशियाई विकास बैंक, और इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 19 दिसंबर 1966 को। कब हुई थी? 19 दिसंबर 1966। ये पहला चीज़ आपको याद रखना है। दूसरा कि एडीबी का मुख्यालय कहाँ है, इसका जो हेडक्वार्टर है वो है मनीला, मनीला फिलीपींस, फिलीपींस देश में है मनीला, वहाँ की राजधानी है, फिलीपींस की राजधानी मनीला में इसका मुख्यालय है, यानी कि हेडक्वार्टर। तीसरी चीज़ इसकी सदस्यता, यानी कि इसमें कितने देश अभी इसके हिस्से हैं, यानी कि कितने देश इसके मेंबर्स हैं। तो टोटल 67 कंट्री हैं जो अभी एडीबी के साथ जुड़े हुए हैं। तीसरा चीज़ और सॉरी चौथा चीज़ जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है इन सबसे, वो है कि इसके प्रेसिडेंट कौन है वर्तमान में। प्रेसिडेंट का मतलब अध्यक्ष, राष्ट्रपति मत समझिएगा। तो इसके जो अध्यक्ष हैं अभी वो हैं ताकेहिको नाकाओ। मैं लिख कर आपको बताता हूँ, ताकेहिको नाकाओ, N A K A O.
ये कहाँ के रहने वाले हैं ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो ये जापान के हैं। और ये कितने नंबर के प्रेसिडेंट हैं, कितने नंबर के अध्यक्ष हैं? नौवें अध्यक्ष हैं। ये एडीबी के नौवें अध्यक्ष हैं और ये 2013 से अभी तक कार्यरत हैं। 2013 में इनको चुना गया था और अभी यह नौवें प्रेसिडेंट के रूप में कार्य कर रहे हैं। रहने वाले कहाँ के हैं? जापान। जापान की जो मुद्रा है उसे हम लोग येन बोलते हैं। जापान की जो राजधानी है वो है टोक्यो और टोक्यो में वर्ष 2020 का ओलंपिक गेम होगा, ये भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर एट, ये है बिहार की कैबिनेट ने किस नदी पर नई फोर लेन सड़क पुल बनाने की मंजूरी दी है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो मंजूरी दी गई है ये है कोसी नदी के लिए। कोसी नदी को हम लोग बोलते हैं बिहार का शोक। बिहार का शोक किस नदी को बोलते हैं? कोसी नदी को। उत्तर प्रदेश का शोक भी इसे बोला जाता है, नेपाल से निकलती है। बिहार और उत्तर प्रदेश में काफ़ी बाढ़ के शंका रहता है इससे, इसलिए इसको हम लोग बिहार और उत्तर प्रदेश का शोक बोलते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर नाइन, वर्तमान में वर्तमान कीमत दर पर यानी कि करंट प्राइस रेट पर बिहार का जीएसडीपी कितना है? जीएसडीपी क्या होता है? जीएसडीपी होता है ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। क्या होता है? Gross, G R O double S, gross state domestic product यानी कि ग्रॉस राज्य घरेलू उत्पाद। ठीक है, देखिए ये जो है वर्तमान कीमत दर पर वो है twelve point one three percent, twelve point one three percent. एक चीज़ और आपसे एनएसडीपी भी पूछा जा सकता है, अगर आप ये समझ गए हो तो मैं एनएसडीपी के बारे में भी चर्चा कर दूं। एनएसडीपी इसी तरह का दूसरा रैंक है, इसमें जो भारत का वृद्धि दर है वो है twelve point one zero percent, बिल्कुल करंट नवंबर 2018 में अपडेटेड है यह। ठीक है, तो बारह दशमलव एक शून्य परसेंट है एनएसडीपी। एनएसडीपी क्या होता है? नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, बस एन के जगह पर नेट हो जाएगा, बाकी सेम है स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। अगर ग्रॉस का बात किया जाए तो twelve point one three percent और आ, नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट पूछा जाए तो twelve point one zero percent. अगला क्वेश्चन और अंतिम प्रश्न, आ, ये सॉरी उसी टाइप का क्वेश्चन मैंने लिख दिया है, अभी मैंने आपको ऑप्शन में ये डिस्कस कर दिया कि बिहार का एनएसडीपी कितना है वर्तमान कीमत दर पर, यह है twelve point one zero percent और जो जीएसडीपी है वो है twelve point one three percent. ये ध्यान रखिएगा एनएसडीपी जीएसडीपी से अभी कम है, फिलहाल में कम, काफ़ी कम मार्जिन से, लेकिन कम है। ये वीडियो का अंतिम प्रश्न है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो नेक्स्ट वीडियो के लिए ज़रूर वेट कीजिए, आधे से एक घंटे के अंदर अगला वीडियो भी आ जाएगा। Thank you for watching.